नमस्कार मित्रों, प्रेस्तु थै, व्यंग कहानी मुंडन, लेखक हरी संकर परसाई, किसी देश की संसद में एक दिन बड़ी हल्चल मची, हल्चल का कारण कोई राजनेतिक समस्या नहीं थी, बलकि यह था कि एक मंत्री का अचानक मुंडन हो गया था, कल तक उनके सिर पर लंबे घुंगराले बाल थे, मगर रात में उनका अचानक मुंडन हो गया था, सदस्यों में काना फूसी हो रही थी, कि इन्हें क्या हो गया है, अटकलें लगने लगी, किसी ने कहा, सायद सिर में जू हो गई हो, दूसरे ने कहा, सायद दिमाग में विचार भरने के लिए बालों का परदा अलग कर दिया हो, किसी और ने कहा, सायद इनके परिवार में किसी की मौथ हो गई, पर वे पहले की तरह प्रसन लग रहे थे, आखिर एक सदस्य ने पूछा, अध्यक्ष महुदय, क्या मैं जान सकता हूँ, कि माननी मंत्री महुदय के परिवार में क्या किसी की मृत्ति हो गई है, मंत्री ने जवाब दिया, नहीं, सदस्यों ने अटकर लगाई, कि कहीं उन लोगों ने ही तो मंत्री का मुंडन नहीं कर दिया, जिनके खिलाप वे बिल पेश करने का इरादा कर रही थे, एक सदस्य ने पूछा, अध्यक्ष महुदय क्या माननी मंत्री को मालूम है कि उनका मुंडन हो गया है, यदि हाँ, तो क्या वे बताएंगे कि उनका मुंडन किसने कर दिया है, मंत्री ने संजीदगी से जवाब दिया मैं नहीं कह सकता कि मेरा मुंडन हुआ है या नहीं कई सदस्च चलाए हुआ है सबको दिख रहा है मंत्री ने कहा सबको दिखने से कुछ नहीं होता सरकार को दिखना चाहिए सरकार इस बात की जाच करेगी कि मेरा मुंडन हुआ है या नहीं एक सदस्य ने कहा इसकी जाच अभी हो सकती है मंत्री महुदय अपना हाथ सिर पर फेर कर देख ले मंत्री ने जवाब दिया मैं अपना हाथ सिर पर फेर कर हरगिज नहीं देखूंगा सरकार इस मामले में जल्द बाजी नहीं करती मगर मैं वाइदा करता हूँ कि मेरी सरकार इस बात की विस्तत जाज करवा कर सारे तथ्य सदन के सामने पेश करेगी सदस चिलाए इसकी जाज की क्या जरूरत है सिर आपका है और हाथ भी आपके है अपने ही हाथ को सिर पर फिरने में मंत्री महुदय को क्या अपत्ती है मंत्री बूले मैं सदस्यों से सहमत हूँ कि सिर मेरा है और हाथ भी मेरे है मगर हमारे हाथ परंपराओं और नीतियों से बंधे है मैं अपने सिर पर हाथ फिरने के लिए सोतंत्र नहीं हूँ सरकार की एक नेमित कार प्रणाली होती है विरूधी सदस्यों की दवाब में आकर मैं उस प्रणाली को भंग नहीं कर सकता मैं सदन में इस संबंद में एक वक्तव विदूंगा साम को मंत्री महुदय ने सदन में वक्तव विदिया अध्यक्ष महुदय सदर में ये प्रस्ण उठाया गया कि मेरा मुंडन हुआ है या नहीं यदि हुआ है तो किसने किया है ये प्रस्ण बहुत जटिल है और इस पर सरकार जल्दवाजी में कोई निर्णे नहीं दे सकती मैं नहीं कह सकता कि मेरा मुंडन हुआ है या नहीं जब तक जाच पूरी न हो जाए सरकार इस सम्बंध में कुछ नहीं कह सकती हमारी सरकार तीन व्यक्तियों की एक जाच समिति निक्त करती है जो इस बात की जाच करेगी जाच समिती की रिपोर्ट मैं सदन में पेश करूँगा सदस्यों ने कहा यह मामला कुतुब मिनार का नहीं जो सदियों जाच के लिए खड़ी रहेगी यह आपके बालों का मामला है जो बढ़ते और कटते रहते हैं इसका निर्णय तुरंत होना चाहिए मंत्री ने जवाब दिया कुतुब मिनार से हमारे बालों की तुलना करके उनका अपमान करने का धिकार सदस्यों को नहीं है जहां तक मूल समस्या का संबंध है सरकार जाच के पहले कुछ नहीं कह सकती जाच समिती सालों जाच करती रही इधर मंत्री के सिर पर बाल बढ़ती रहे एक दिन मंत्री ने जाच समिती की रिपोर्ट सदन के सामने रग दी जाच समिती का निर्णय था कि मंत्री का मुंडन नहीं हुआ था सत्ता धारी दल के सदस्यों ने इसका स्वागत हर सद्वनी से किया सदन के दूसरे भाग से सर्म सर्म की आवाजें उठी एतराज उठे यह एकदम जूठ है मंत्री का मुंडन हुआ था मंत्री मुस्कराते हुए उठे और बोले यह आपका खयाल हो सकता है मगर प्रमाण तो चाहिए आज भी अगर आप प्रमाण दे दें तो मैं आपकी बात मान लेता हूँ ऐसा कहकर उन्होंने अपने घुमराले बालों पर हाथ फेरा और सदन दूसरे मसले सुलजाने में व्यस्त हो गया